Good afternoon second class. हम लोगों ने किए थे पार्ट्स ऑफ बॉडी। अब हम इन्हीं पार्ट्स ऑफ बॉडी में से फाइव सेंस organs पढ़ेंगे। बच्चे ये सेंस organs क्या होते हैं? सेंस organs वो organs होते हैं, हमारी बॉडी के वो पार्ट्स होते हैं जो चीज़ों को सेंस करने में हेल्प करते हैं। सेंस करने में यानी फील करने में, महसूस करने में हेल्प करते हैं। तो ये हमारी बॉडी में फाइव होते हैं, यानी फाइव सेंस organs हमारी बॉडी में प्रेजेंट होते हैं। ये फाइव कौन-कौन से हैं? ये फाइव सेंस organs हैं eyes, ears, nose, tongue and skin. Eyes क्या होती हैं? आंखें। आंखें कितनी हैं हमारे पास? टू आईज प्रेजेंट है। तो ये दोनों आईज हमें किस में हेल्प करती हैं? देखने में। हम कोई भी चीज़ देख रहे हैं, टीवी देख रहे हैं, फ़ोन देख रहे हैं, कुछ भी काम कर रहे हो आप, देख कर लिख रहे हो, तो वो सब देखने में कौन हेल्प कर रहा है? आईज। इसके बाद एयर्स होते हैं। एयर्स यानी कान। कान भी कितने होते हैं? दो होते हैं। तो हमारे पास दो एयर्स हैं। दो एयर्स हमें किस में हेल्प कर रहे हैं? सुनने में यानी हियरिंग में। उसके बाद नोज़ है। नोज़ कितने हैं? वन। अब ये वन नोज़ हमारी किस में हेल्प करता है? स्मेल फील करने में, यानी कोई चीज़ कितनी खुशबू है किसी चीज़ में, वो कैसे पता चलती है आपको? नोज़ से। घर में टेस्टी टेस्टी खाना बनता है तो आपको उसकी दूर तक खुशबू आ जाती है, तो वो खुशबू आपको कैसे पता चलती है? नोज़ की हेल्प से। नोज़ है तो आप स्मेल कर पाओगे, यानी स्मेल को फील कर पाओगे। उसके बाद है टंग। टंग क्या होती है? जीभ। अब ये टंग कितनी है? ये भी वन है। अब ये टंग का क्या काम होता है? टेस्ट को फील करना। अब आप कोई भी टेस्टी डिश खा रहे हो, आपको कैसे पता कोई चीज़ कितनी मीठी है, नमकीन है, खट्टी है, कड़वी है? तो ये सब जो टेस्ट हैं वो आपको टंग की वजह से पता चलते हैं। तो टंग भी एक सेंस ऑर्गन है। और उसके बाद आती है स्किन। स्किन क्या होती है? अब जैसे ये मेरे हाथ की है ना स्किन, ये देखो, तो ये क्या है? स्किन है, ये बाहर स्किन है। जब आप टच करते हो तो आपको किससे फील होता है? स्किन से फील होता है। तो स्किन जो है वो टच को फील करती है, टच को फील करती है, हीट को फील करती है। हीट को कैसे? जैसे आप कोई गर्म गिलास को टच कर लो तो आप कैसे एकदम से छोड़ देते हो, आपको गर्म फील होता है ना। तो वो सब सेंसेशंस कहाँ से आ रही हैं? स्किन से। यानी स्किन जो है टच को, हीट को, हीट, कोल्ड, ये सब चीज़ों को फील करने में हेल्प करती है। तो ये हमारे फाइव सेंस organs हैं।
तो अभी हमने सेंस organs पढ़े, अब हम इसमें से कुछ छोटे छोटे क्वेश्चंस करेंगे। जैसे हमारा फर्स्ट है we can see with our, हम देख सकते हैं। सी क्या होता है? देखना। हम देख सकते हैं विद our, कौन से सेंस ऑर्गन की मदद से हम देख सकते हैं, वो हमें यहाँ लिखना है। तो देखने के लिए क्या ज़रूरी है? आईज। तो यहाँ हम लिखेंगे आईज। उसके बाद नेक्स्ट है we can hear sounds with our dash. Hear क्या होता है? सुनना। तो साउंड्स क्या होती हैं? आवाज़ें। तो हम आवाज़ों को सुन सकते हैं किन की मदद से, किन की हेल्प से? कान यानी ears, E A R S, ears की हेल्प से हम सुन सकते हैं। फिर नेक्स्ट है we can smell with our dash. हम स्मेल कर सकते हैं यानी स्मेल को फील कर सकते हैं, हम खुशबू ले सकते हैं किसकी मदद से? नोज़ की मदद से। तो यहाँ हम लिखेंगे नोज़। उसके बाद है we can taste with our dash. तो हम टेस्ट कर सकते हैं किसकी हेल्प से? टेस्ट का पता कर सकते हैं कोई चीज़ नमकीन है, खट्टी है, मीठी है, कड़वी है, ये सब होते हैं टेस्ट। तो टेस्ट किसकी हेल्प से करते हैं हम? टंग की हेल्प से। और अब लास्ट पार्ट है हमारा we can feel with our dash. तो हम फील किसकी हेल्प से करते हैं? कोई गर्म है चीज़, ठंडी है, टच फील करना, ये सब हम किससे फील कर सकते हैं? स्किन से। तो बच्चों ये थे हमारे five sense organs, eyes, ears, nose, tongue and skin. आप सभी बच्चे इन फाइव सेंस organs को अच्छे से लर्न करेंगे। Thank you.